नमस्कार एक पर आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है गीतिकाज जायकेदार कोबावनी रसोई में आज मैं आपको आपके लिए काले चने बनाने की विधी लेके आयू कि पहाड़ी तरीके से काले चने कैसे बनाए जाते हैं बहुत सारे मिनरस जो सुगर पेसेंटों के लिए बहुत अच्छा है काले चने खाना बच्चों को आप दे सकते हो काले चने भीगा के तो यह सब के लिए ही बहुत अच्छा है तो मैं आपको आज रेसेपी सेयर करूँगी कि पहाड़ी तरीके से काले चने कैसे बनाते हैं तो आलिए मैं आपको दिखाते हूं इसमें कौन-कौन से इंग्लीडेंस पर डालते हैं तो सबसे पहले मैंने यह दो बड़े प्यास काट लिये हैं दो बड़े काटे हैं दस से बारा लैसन है और तीन से चार यह हरी मिर्च है इसमें मसाला क्या-क्या डालेगा यह तीन टेबल इस्पून धनिया पाउडर है 1 टेबल इस्पून जीरा पाउडर है और एक काट गरम मसाला है यह घर 是我 मैंने घर पे तयार किया और मेरा खुटका बनाऊवा गरम मसाला है इसे बहुत अच्छी खुस्पू आती है तो मैं आपको इसकी भी कैसे पी आगे चलके सेयर करूंगी गरम मसाला घर पे कैसे बनाया बनाए और यह दो लॉंग है और वन पिंच और यह वन इस्पून हल्दी पाउडर है लाल मिर्च पॉडर और मिर्च आप अपने हिसाब से क साँ कर लेंगे काटे यह पीस के नीए है इससopaइ द्टां करने कि आपको की जाटा दोजआ हो त्रहसदेड कर्नेगे सब्सक्पू दो चम्मच तेल डाल डिये है, डाल रखा और राहा और गरम हो गया है, जैसी त तेल गरम होगा और रात्त की सखले हैं, पहारी कहाता है, जब दुआ आने लगे की लिए लहादा ही,ी गेत वोक्तला और तो लुक्तला हूं 강ईबे हें अब चाहिण यो keep up, Mr tiya honey it, प्याज और कर 국yu उसका ब्राउन पिर यह 5 पिनट भूलना है जब ना भूल जाएगा तो पिडमाटर डालूगी और लेसन मैंने इसमें इसमें लेसन डाल दिये हैं जो यह कूटने वाला है और इसमें इसका दरदरा पेस्ट बना लूँगी कूट के जादा महीं नहीं करना है जो दरदरा पेस्ट बनाना है अब मैंने यह लेसन का जो दरदरा पेस्ट बनाया था वह मैं इसमें डाल दूँगी और इस लेसन को भी दो से तीन मिनट तक भूनेंगे ताकि इसका कच्छा पन नितल जाए और जब लेसन बून जाएगा तो फिर मैं इसमें टमाटे डाल दूँगी लेसन बून चुका है और बहुत अच्छी कुछ भू आ रही है अब मैं जो मैंने दो बड़ी टमाटे ले थे वो मैं इसमें डाल दूँगी और यह हमेसा ध्यान रखे कि जैसे ही आप टमाटे डालते हो वैसे ही आपको उसमें नमक डालना है ताकि यह टमाटे फटाफट से गल जाए तो मैं इसमें यह नमक डाल दूँगी यह मैंने दो चम्मच अपने स्वाद के अनुसार आपको नमक लेना है तो मैंने दो चम्मच नमक लिया है तो मैं यह डाल दूँगी और इसको भी अब अच्छे से भून लोंगी नमक के साथ जब टमाटर थोड़ा गल जाएंगे उसके बाद मैं इसमें बाकी मसाले अब करोंगे इटिक करके सबसे पहले हलवी डालूँगी हलवी के बाद यह लन मिटच अब इनको डालनेके बाद खूंड़ा कायश चला लेगे यह मैं आपको पहाडी तलिझे से काले चनी बनाना दटा रही हूं काले चनी तो बहौती फाइवर से भ्रत्वूर है तो हफ् एक प्रोटीन विटानिंस मिन्रेल्स मिलते हैं उससे ज्यादा आपको इस काले चने में लिएगा इसके बाद इसमें धनिया पौडर डालूंगी जीरा पौडर डालूंगी आपको दिख रहा होगा कि इसका मसाला कैसे इतना अच्छा भी हो रहा है और खुबू भी बहुत अच्छी आ रही है मसाले की इसको मैं ब्रोटी मिनट तक अभी ऐसे ही भूनोंगी मसाला भूंते भूंते पाथ मिनट हो गए है और मसाल साइट से टेल खोड़ लिया है देखिए यह अच्छे से पज़िया है बस टमाटर को ऐसे मैस कटके रहना है बीरिक मता की टमाटर अच्छे से गढ़ी जाए को सार इसमें काले जढ़ने डाल दोगी अबसे काले चणी डाल रही हूं काले चणी डालने के बाद इसको पाली डालके पानी अपनि तुछ दुछ नालने के बाद तिन से चार मिनट तक आपको ऐसे लगातार बूनना है, यह सारे मसाले MSALE मिक्स हो गए है इसमें मैं अब 3-4 घिलास पानी डालोंगी जितना आपको पतला अरखना है उतना पानी डाल सकते हो जितना कम रखना है गाडा रखना उतना पा स्पट्रू सुंदा लग रहे हैं इसको मैं आप कूकर लिखा स पांत सीटी के बाद हैं rail बन जाए गा लें सीटी चली गही हैं मैंने इसको सच师 कई िसे कैसे बन है लगता के लिख में ही तो बहुत अच्छे लग यह देखिए यह उस टरीके से तैयार है और मैंदे हैं इसके आलु थे तो मैं इसरे बड़े हैं हम काते के थे थे तो स्दूमक recording यह को पक्राइब सकते हो और फिरूमकित कार ना वे संफरल टिक है है किसा शहां है किसे नोट अब मैं आपको इसकी प्लेटिंग करके दिखाती हूँ यह मैंने इस ताले चनों की प्लेटिंग कर लिया है आप इसको ऐसे नीबू के साथ खा सते हो इसको अफ्थुरासन नीबू पर सिद्राल के तो खट्टा टेस्ट बहुत अच्छा लगता है लेकिन हमारे जैसे पहाड पर आप आप प्लेटिंग के साथ ही सर्फ किया जाता है तो यह एसे राइते के संग खाने में बहुत टेस्टी लगता है काले चने के संगिये सुबर बेडिक फास्ट में आप यह ऐसे खाकर जाएए आप पूरा दिन भूख नहीं लगे आप इतने एनेर्जेटिक रहेंग आप मुझे बता सकते हैं, और कोई आपको रेसिपी सिर्खनी है, बनानी है, तो आप मुझे जरूर पूछिए, मैं जरूर आप पे लिए लेके आऊंगी नई वीडियो बनाने के लिए, तो आप लोग प्लीस मेरे अपने मेरी पूरी वीडियो देखी, उसके लिए बहुत ब झाल झाल